रायपुर में भारत बनाम न्यूजीलैंड के बीच तीन मैचों की वनडे सीरीज का दूसरा वनडे मुकाबला खेला गया। इस मुकाबले में टीम इंडिया ने आठ विकेट से न्यूजीलैंड को शिकस्त देते हुए सीरीज पर भी कब्जा कर लिया। आपको बता दें कि इस मुकाबले में टीम इंडिया को 109 रनों का लक्ष्य मिला था, जिसे भारत ने दो विकेट गंवाए ही हासिल कर लिया। लेकिन इस मैच में एक ऐसा मंजर देखने को मिला जो अब सोशल मीडिया पर हर किसी को दीवाना कर रहा है। आपको बता दें कि टीम इंडिया के कप्तान रोहित शर्मा की दीवानगी देश विदेश में है। हर कोई उनसे एक बार तो हाथ मिलाना ही चाहता है। उनके फैंस इतने ज़्यादा कट्टर हैं कि वो विराट कोहली तक को भी नहीं बख्शते हैं। ऐसा ही कुछ आज के मुकाबले में भी देखने को मिला, जब भारतीय टीम 109 रनों के लक्ष्य को चेज करने मैदान में उतरी तो उसके कुछ देर के बाद एक नन्हा फैन भारतीय कप्तान रोहित शर्मा से मिलने पहुंचा और तेजी से अपने कप्तान को गले लगा लिया। इसके बाद सिक्योरिटी गार्ड ने उस नन्हे फैन को हटाने का प्रयास किया, लेकिन फिर उसके बाद जो रोहित शर्मा ने किया, अब उसकी वजह से हर कोई उनका फैन बन रहा है। रोहित शर्मा ने नन्हे फैन को आराम से ले जाने के लिए विनती भी की। रोहित शर्मा अपने फैंस को काफ़ी मानते हैं। अक्सर मैदान में उनके फैन इस तरह की हरकत करते दिखाई देते हैं। इस बार ये दूसरी बार हो रहा है जब रोहित शर्मा का फैन ग्राउंड में आ गया हो। हाल ही में श्रीलंका के खिलाफ खेले गई सीरीज में भी रोहित शर्मा का फैन मैदान में आ गया था। कमाल की बात तो ये है कि ये लगातार सीरीज दर सीरीज देखने को मिला है, जो बताता है कि रोहित शर्मा की दीवानगी देश भर में कितनी है। वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, साथ ही साथ हमारी इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें।